जय माता दी, मेरे चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज का मेरा वीडियो काले होठों को गुलाबी कैसे बनाएं। तो देखिए, मेरे पास मेरी एक सिस्टर की रिक्वेस्ट थी कि मैं इस टॉपिक पर एक वीडियो बनाऊं, लेकिन बीच में कुछ दिन मैं अस्वस्थ थी, मेरी तबीयत बिल्कुल ठीक नहीं थी, तो उस वजह से मैं ये वीडियो नहीं बना पाई। आज मैं आपको ये वीडियो दे रही हूँ और इसमें मैं आपको घरेलू तरीके ये बताऊँगी और ये बहुत ही अचूक तरीके हैं। यदि आपने निश्चित पूरा वीडियो देख लिया अच्छे तरीके से और जो मैं आपको बताने वाली हूँ इनको फॉलो कर लिया तो निश्चित ही आपके होंठ गुलाबी हो जाएंगे, एकदम चिकने रहेंगे, चमकदार रहेंगे, मुलायम रहेंगे। लेकिन उससे पहले मैं आपको एक सत्य बता दूं, थोड़ा सा कड़वा है लेकिन सत्य है, क्योंकि मुझे झूठ बोलना नहीं आता कि मैं आपसे झूठ बोल दूं, नहीं आपके होंठ चाहे जन्म से काले हैं तो भी गुलाबी हो जाएंगे, ऐसा नहीं होता है। क्योंकि जो लोग ऐसा कहते हैं, झूठ बोलते हैं, मैं किसी की आलोचना नहीं करती, लेकिन सत्य यही है कि यदि जन्म से हमारे शरीर में कोई चीज़ है तो उसको हटाना दुर्लभ होता है। तो लेकिन जो मैं अपनी वीडियो में बताने वाली हूँ, मान लिया किसी बीमारी के बाद किसी दवाई के साइड इफ़ेक्ट से आपके होंठ काले हो गए हैं, या ब्लड की कमी के कारण होंठ काले हो गए हैं, या आपका मान लिया डेट आपका टाइम से नहीं आता, उस वजह से भी होंठ काले हो जाते हैं। तो इन सब कारणों से यदि आप होंठ काले हो गए हैं तो निश्चित ही आपको मेरे बताए हुए इस नुस्खे से फ़ायदा मिलेगा और आपके होंठ नेचुरल गुलाबी हो जाएंगे। लेकिन इसके लिए आपको थोड़ा सा धैर्य रखना होगा और मेहनत भी करनी होगी, अपने आप को टाइम देना होगा। तो अब हम अपना वीडियो शुरू करते हैं। आप सभी से रिक्वेस्ट है, प्लीज़ वीडियो में बने रहिए मेरे साथ पूरे टाइम। अगर वीडियो पे पहली बार आए हैं, चैनल पे पहली बार आए हैं, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, क्योंकि सब्सक्राइब करना एकदम फ्री है, आपका उसमें कुछ भी खर्चा नहीं होता है। तो देखिए, सबसे पहले तो मैं आपको बताऊं, अगर डेट नियमित नहीं आती है, यानी कि डेट आने में आपको थोड़ा सा इधर उधर रहता है कि दस बारह दिन का फ़र्क रहता है, दो चार दिन का तो वो तो नॉर्मल है, सभी को रहता है, लेकिन अगर दस बारह दिन का फ़र्क हमेशा रहता है तो उससे भी होंठ काले हो जाते हैं। तो सबसे पहले तो आप उसको नियमित करने का प्रयास करिए कि डेट आपको टाइम पे आए। उसके लिए भी मैंने अपने आ, मेरी एक प्लेलिस्ट है महिला विशेष, उसमें वीडियोस दे रखे हैं, आप उसमें देख सकते हैं। तो उसको जब आप फॉलो करेंगे उसके बाद आपके होंठ अपने आप ही नेचुरल पिंक हो जाएंगे। उसके अलावा अगर आपके होंठ किसी बीमारी के बाद दवाई के साइड इफ़ेक्ट के कारण काले हो गए हैं तो अब मेरी वीडियो को आप बहुत ही ध्यान से सुनिएगा। अगर दवाइयों के साइड इफ़ेक्ट से होंठ काले हो गए, किसी किसी के होंठों में नीलापन भी आ जाता है, तो वो होंठ देखने में बहुत ही भद्दे लगते हैं। तो अब उसके लिए मैं बता रही हूँ बहुत घरेलू चीज़ें, बहुत आराम से सुनिएगा इसको। देखिए, शाम सुबह सबसे पहले तो आप अपनी आदत डाल लीजिए कि शाम सुबह दूध की मलाई आपको अपने होठों में लगानी है। आप दूध गर्म करते हैं, फ्रिज में रखते हैं, ये आजकल तो ठंडी का मौसम है, ऐसे ही आप बाहर रख दीजिए तो भी मोटी मलाई दूध में पड़ जाती है। तो ज़रा सी मलाई दो से तीन बूंद ही मलाई आपके होंठ में लगेगी। उसको आप अच्छी तरीके से पहले अपनी हथेली के ऊपर मसल लीजिए और उसके बाद अपने होठों के ऊपर दो से तीन मिनट तक उसकी मसाज करिए। ये रही पहली बात। और ये आपको दो से तीन बार करना है। शाम सुबह तो आपको करना ही करना है और दिन में भी अगर आपको एक दो बार समय मिल जाए तो आप दिन में आप ये कर लीजिए। उसके अलावा जब आप दिन में मुँह धोते हैं किसी भी समय, आप नारियल तेल, एक से दो बूंद नारियल तेल अपनी हथेली पे ले लीजिए और उंगली से अपने होठों के ऊपर धीरे धीरे मलते रहिए। ये भी आपको एक से दो बार रोज़ करना है अपने होठों के ऊपर। ये चीज़ें ऐसी हैं कि बिल्कुल अचूक हैं। इनको यदि आप वास्तव में कर लेंगे, नियम से कर लेंगे तो निश्चित ही आपके होठों को फ़ायदा होगा, आपके होंठ नेचुरल पिंक हो जाएंगे। अपने होठों की नियमित साफ़ सफाई रखिए। अब होठों की साफ़ सफाई आप सोचेंगे कैसे रखेंगे? सबसे मेन चीज़ तो जब रात को आप सोते हैं, सोने से पहले होठों की लिपस्टिक निकाल के सोइए। होठों पे लिपस्टिक लगा के मत सोइए। तो अब लिपस्टिक आप निकालेंगे कैसे? रोज़ इतना टाइम नहीं होता। सोने से पहले मेरे ख्याल से ब्रश तो सभी कोई करता है, तो जब आप ब्रश करते हैं वही ब्रश हल्के से अपने होठों के ऊपर रगड़ दीजिए, अंदर तक की पूरी लिपस्टिक आपकी निकल जाएगी। और उसके बाद में मलाई से दो तीन मिनट मसाज करके आप सो जाइए होठों के ऊपर। तो इस तरीके से आपके होठों को रात भर मलाई की पौष्टिकता मिलती रहेगी, उससे आपके होठों में नरमी आएगी, डेड स्किन आपकी दूर होगी और होठों में धीरे धीरे नेचुरल गुलाबीपन आना शुरू हो जाएगा। उसके अलावा जब भी आप नहाती हैं आपके होंठ भीग जाते हैं, जो भी, और भीगने के बाद में हमारी त्वचा हल्की सी फूल जाती है और ख़ास करके जो डेड स्किन होती है वो फूल जाती है, ऊपर आ जाती है। तो नहाने के बाद में किसी भी सॉफ्ट टॉवल से रगड़ के अपने होठों को पोंछ दीजिए। इतनी ज़ोर से मत रगड़िए कि होठों से ब्लड आ जाए या होठों में दरारें पड़ जाएँ, ऐसा नहीं, हल्के हाथ से रगड़िए ताकि जो मृत त्वचा होती है यानी डेड स्किन जो होती है वो उसी के साथ में निकल जाएगी। और उसके बाद में अपने होठों के ऊपर मलाई से या नारियल तेल से आप दो से तीन मिनट तक रोज़ मसाज करिए। गुलाब के फूल, अगर गुलाब के फूल आपके घर में लगे हों, अब ये देखिए बहुत अच्छी चीज़ मैं आपको बता रही हूँ, अगर गुलाब के फूल आपके घर में लगे हों तो गुलाब के फूल की चार पांच पंखुड़ी ले लीजिए, उनको कुचल लीजिए किसी चीज़ से, बेलन की डंडी से कुचल दीजिए उनको या किसी चमचे से उनको मसल लीजिए और वो पूरा उसका जो मसला हुआ होगा भाग, यानी कि मसली हुई जो गुलाब की पत्तियां होंगी उनको बस हाथ में पकड़ करके अपने होठों के ऊपर इस तरीके से आप दो से तीन मिनट तक मलते रहिए। ये भी आपको नियमित करना है, रोज़ करना है, कम से कम चालीस दिन तक करना है। और यदि आप इसको अपने रूटीन में ले आएंगे तो आप देखिए आपके होंठ आपको खुद ही जवाब देंगे कि उनमें क्या फ़र्क आया है। उसके अलावा अपने खान पान में थोड़ा सा चेंज लाइए। खान पान में चेंज लाने से मतलब ये नहीं है कि आप काजू बादाम ही रोज़ खाएंगे, आप कुछ स्पेशल ही रोज़ खाएंगे। बस क्या है, अपने खान पान में इतना ध्यान रखिए, पौष्टिक चीज़ें खाइए। जैसे कि आजकल मौसम है, गाजर आप रोज़ खा सकती हैं, एक से दो गाजर रोज़ खाइए। गर्मी के मौसम में खीरा और ककड़ी रोज़ खाइए। संतरे अगर आपको पसंद है, संतरा बहुत अच्छी चीज़ है, संतरा खाइए। मैं तो खट्टास की वजह से नहीं खा पाती, ज़रा सी भी अगर किसी चीज़ में खट्टी होती है, खटास या खट्टापन होता है तो मैं उस चीज़ को नहीं खा सकती। लेकिन जिन लोगों को खटास से कोई परहेज़ नहीं है, खटास खाने से कोई दिक्कत नहीं, वो लोग खा सकते हैं। मेरे तो दांत बेकार हो जाते हैं, इस वजह से मैं खट्टी कोई चीज़ नहीं खाती। लेकिन अगर आप संतरा खाते हैं, इससे आपको विटामिन सी मिलता है और होंठ भी आपके अच्छे होते हैं। संतरे के छिलकों को कुचल लीजिए कुछ देर तक उनसे, या उनसे कुचलने के बाद जो रस निकलेगा उनको अपने होंठों पर दो से तीन मिनट तक मलते रहिए। ये सारी चीज़ें ऐसी हैं, इनको यदि आप अपना लेंगे तो निश्चित ही आपको लाभ मिलेगा और आपके होंठ गुलाबी होंगे। उसके अलावा एक घरेलू बाम बना के अपने पास आप रख लीजिए। अब घरेलू लिप बाम आप बनाएंगे कैसे? तो लिप बाम बनाने के लिए कोई ख़ास आपको प्रयोग नहीं करना, कुछ भी नहीं करना है। जो पेट्रो पेट्रोलियम वैसलीन पेट्रोलियम जेली आप यूज करते हैं, उसी वैसलीन में छोटी सी डिब्बी आप ले लीजिए, पाँच सात रुपये की आती है। तो उस वैसलीन में आप गुलाब की पंखुड़ी मिला के या तो रख लीजिए और या फिर रोज़ के रोज़ आप कर लीजिए। हल्की सी वैसलीन निकालिए और गुलाब की पंखुड़ी को कुचलिए, उसके बाद में ज़रा सी वैसलीन और गुलाब की पंखुड़ियों को एकदम से मिक्स करिए अपनी हथेली के ऊपर और उससे दो से तीन मिनट तक रोज़ अपने होठों के ऊपर आप मसाज करिए। ये आपकी बन जाएगी घरेलू लिप बाम। तो इसको आप, अगर आपको लगता है स्टोर कर सकते हैं, अगर फ्रिज आपके पास में है, आजकल सभी के पास होता है, तो आप इसको पंखुड़ी और ये वैसलीन मिला करके फ्रिज में अपने रख सकते हैं। ये आपका कम से कम एक से डेढ़ महीने चल जाएगा, ख़राब नहीं होगा। लेकिन हाँ, बराबर फ्रिज चालू रहना चाहिए। अगर फ्रिज बंद होगा तो उसके नमी के कारण वैसलीन में आपके फफूंदी लग सकती है। इसलिए बेहतर यही होगा कि आप रोज़ रोज़ ये काम कर लीजिए, कुछ कुछ पंखुड़ियाँ उसकी कुचल लीजिए और वैसलीन के साथ फेंट करके मसल करके उनको अपने होठों के ऊपर मसाज कर लीजिए। तो इस तरीके से यदि आप करते रहेंगे तो निश्चित ही आपको फ़ायदा मिलेगा, आपके होंठ नेचुरल गुलाबी हो जाएंगे। और आप जब आपको फ़ायदा होगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगे तो इसको आगे बढ़ाइएगा। नमस्कार, धन्यवाद।